जी तो देखिए, मेरा नाम प्रमोद, आज हम बात करने वाले रिलायंस पावर के बारे में। तो जिस स्टॉक के बारे में आज मैं बात करने वाला हूँ, लगभग आप देख सकते हैं पाँच परसेंट का upper circuit लगा है और लोग भी चाहते थे इस स्टॉक के अंदर upper circuit लगना। क्यों चाहते थे? साथ में इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे आने वाले टाइम का टारगेट्स और कुछ अपॉर्चुनिटीज़ स्टॉक में बनती हैं या नहीं बनती, और न्यूज़ बेस भी बात कर लेंगे स्टॉक के ऊपर। तो पहले बता दूँ, अगर आप इस चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ पहले चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए और फिर लेटेस्ट अपडेट के लिए रेडी हो जाइए। तो चलिए शुरू करते हैं। बात करें रिलायंस पावर लिमिटेड, मतलब आप पढ़ के स्टॉक बता सकते हैं रिलायंस इंडस्ट्री का है, रिलायंस का है, मतलब रिलायंस या तो मुकेश अंबानी जी या अनिल अंबानी जी, तो आपको पता होगा अनिल अंबानी जी का है। और बात करूँ पिछले जो एक दिन के अंदर आप देख सकते हैं स्टॉक के अंदर जो गिरावट झेली है, मतलब स्टॉक ने लगभग आप देख सकते हैं इतने टाइम से जो स्टॉक गिरावट झेल रहा था, आप पाँच दिन की बात करूँ मैं तो इतना स्टॉक लगभग तीन परसेंट गिरावट में था, महीने भर में गिरावट चला है पंद्रह परसेंट, छः महीने के अंदर स्टॉक को बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली थी, वो आज फ्रीडम हो चुका था। यहाँ पर यहाँ पे हमें लगा था नॉर्मल हो जाएगा और फिर ऊपर से वापस नीचे जा सकता है स्टॉक, लेकिन जो स्टॉक ने बहुत अच्छा कमबैक किया और साथ ही में कमबैक के बाद आप देखेंगे पिछले पाँच दिन के बाद कमबैक होने के बाद ये स्टॉक अच्छा खासा बढ़ोतरी लिया है और महीने भर में गिरने की भी कोशिश थी, लेकिन आज अगर पाँच परसेंट के ऊपर बंद हुआ है तो एक होप आई है कि आने वाले टाइम में ऊपर ही रहेगा। और बात करूँ इसकी सारी कंपनी जैसे Reliance com, Reliance capital, Reliance infra, सभी ऊपर की तरफ बंद हुई है। तो ये बहुत खुशखबरी है अनिल अंबानी की तरफ से। और टाटा टेली सर्विस साथ में एच एफ सी एल, ये दो कंपनियां भी बढ़ी है। और बात करूँ इसके फाइनेंशियल की, तो फाइनेंशियल देखा जाता है बहुत इंपॉर्टेंट रखा जाता है इन कंपनियों के लिए। तो आप देख सकते हैं फाइनेंशियल जो रिजल्ट्स आए थे वो मार्च क्वार्टर 2021 के आए थे, उसमें गिरावट रही। दिसंबर वाले में भी गिरावट नहीं थी, सितंबर वाले में गिरावट नहीं, जून वाले में थी। मतलब लगभग आप देख सकते हैं मार्च वाला क्वार्टर इसलिए अच्छा नहीं किया क्योंकि कोविड की थर्ड सेकेंड वेव आ गई थी। और अगर कंपैरिजन में बाकी किसी स्टॉक पावर सेक्टर के स्टॉक से देखूँ तो टाटा पावर एक बहुत अच्छा स्टॉक माना जा सकता है। तो छः परसेंट में आ, तीन महीने में आप रिटर्न्स देख सकते हैं किसने अच्छे दिए। छः महीने की बात करूँ उसमें भी देख सकते हैं, पूरे साल भर की बात करूँ उसमें भी आप देख सकते हैं, एक साल में भी, पाँच साल के अंदर ज़रूर मैं मानता हूँ टाटा पावर ने दिए। मैक्स के अंदर आप देख सकते हैं टाटा पावर रहा है। टाटा पावर एक मिड गेमर है, मतलब बीच का गेमर है, नॉर्मल मूव कर रहा है, लेकिन RPOWER पहले से गिरा हुआ था, लेकिन अब जाके कम बैक करना लगा है। तो ओवरऑल आज का वीडियो इतना ही था, पसंद आया तो ज़रूर से लाइक एंड सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.